सभी ध्यान पूर्वक सुनना। बुद्ध पूर्णिमा यह पूनम तुम्हारे जीवन को स्वास्थ्य और शुभ संकल्प फलित करने वाली बने और पक्का संकल्प करो कि कम से कम 10 मिनट ओम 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 का होठों से जप करें। आसन लगा के एक जगह बैठ के इसका वक्त बढ़ाते जाना, क्योंकि रस आएगा तो अपने आप मन खिंच खिंच के उस तरफ जाता है। ध्यान भजन में मन नहीं लगता तो मन बाहर भागता है, और ध्यान भजन में रुचि बढ़ती है तो और बैठे रहो थोड़ी देर, और रस आ रहा है और आनंद आ रहा है। जैसे कोई व्यापारी व्यापार करता है, ग्राहक आता जाता है तो वो दुकान नहीं बंद करता। ऐसी साधक को साधन भजन में जब रस आता है, सोचता और थोड़ी देर बैठूं, और थोड़ी देर बैठूं, चुप, शांत, निर्विचार, निसंकल्प अवस्था में। वो वक्त बढ़ाने के लिए गुरुदेव कह रहे हैं कि 10 मिनट तो ओम ओम का होठों से जप करना ही है। और भगवान बुद्ध कहते हैं, कुछ बातें भगवान बुद्ध ने कही, उसमें से प्रथम बात कहते हैं भगवान बुद्ध कि मनुष्य को भूतकाल में नहीं उलझना चाहिए। अक्सर व्यक्ति जीव जो है व्यक्ति वो भूतकाल में ही उलझते रहता है, भूत में ही भविष्य की कल्पना करता है और जो बीत चुका है उसको याद करके दुखी होता है। लेकिन भगवान बुद्ध का ये संदेश है, भगवान बुद्ध का पूरा दर्शन जो है, पूरा जो ज्ञान है, वो सम्यक दृष्टि के ऊपर है, सम्यक ज्ञान के ऊपर है, सम्यक समाधि के ऊपर है, सम्यक व्यायाम के ऊपर है, सम्यक आहार के ऊपर है, सम्यक ज्ञान के ऊपर है कि अति किसी भी चीज़ की नहीं। जैसे भगवान श्री कृष्ण ने भी गीता में सम्यक योग कहा है, सम्यक समाधि कहा है, जो समता को लेके आए, बीच का रास्ता। और बीच का मार्ग ऐसा मार्ग है जो सहज है, सुलभ है, सरल है और सभी के लिए है। हर परिस्थिति में सहज ही कोई कर सकता है। अति खाना नहीं और अति भूखा नहीं मरना, स्वास्थ्य के लिए खाना, साधना में परिपक्वता आए, साधना में ध्यान भजन में रुचि बढ़े, ऐसा भोजन लेना, ये सम्यक आहार है। शरीर बिल्कुल आलसी ना हो, तो इसलिए शरीर ध्यान भजन के अनुरूप रहे, इसलिए योग, प्राणायाम, सम्यक व्यायाम भी कहा। न अधिक जागो न अधिक सो, तो भगवान बुद्ध ने कहा कि सम्यक निद्रा भी चाहिए। व्यक्ति जितना जितना स्थूल काय होते रहता है, जितना जितना संकल्प विकल्पों में जीता है, वो सुबह भी उठता है तो फ्रेश होके नहीं उठता, सुबह भी उठेगा तो उबासियां ही लेता रहेगा। तो सम्यक निद्रा, छह घंटे की नींद सामान्य व्यक्ति को चाहिए, भोगी को आठ घंटा, रोगी को आठ घंटा, गृहस्थी को छह घंटा, योगी को चार घंटा। अर्थात ज्यों-ज्यों हम प्रभु के ध्यान में सबसे ज़्यादा जो ऊर्जा मिलती है वो ध्यान में मिलती है। सबसे ज़्यादा ऊर्जा जो खर्च होती है बोलने में, खाने में, देखने में, घूमने में। तो अगर हमें ऊर्जा को स्टोर करके रखना है तो कम बोलें, कम देखें, ऊर्जा को थोड़ा बचा के रखें और समय मिले तो ध्यान। इस बाती से थोड़ा अभ्यास करें तो सम्यक व्यायाम, सम्यक आहार, सम्यक निद्रा। तो भगवान कहते हैं कि भूतकाल में नहीं उलझना चाहिए और उनके अनुसार भविष्य में सपने की बजाय, कई लोग भविष्य का सपना देखते हैं, तो भूतकाल में भी नहीं उलझना है और भविष्य की कल्पना में भी नहीं भटकना है। उसकी बजाय वर्तमान पर ध्यान देना चाहिए। भूत भविष्य के फेर से निकलकर वर्तमान की राह पर चलना चाहिए। यही मनुष्यों के लिए, यही प्रत्येक जीवात्मा के लिए और यही प्रत्येक साधक के लिए खुशी का रास्ता है। और बापूजी ने हमको वो ज्ञान दिया है। और कृष्ण भी वही कहते हैं, हुई भूली भूल का आज पश्चाताप क्यों, कल क्या होगा अनिश्चित है, आज फिर संताप क्यों, जुट पड़ो कर्तव्य में तुम, बाट किसकी जो रहे हो, अजन्मा है अमर आत्मा, भय में जीवन खो रहे हो। क्या गया तुम रो पड़े, लाए क्या थे खो दिया, जो लिया यहीं से लिया, जो दिया यहीं कर दिया। जिसको तुम मृत्यु समझते है वही जीवन तुम्हारा है। नियम का जग बदलना, क्या अपना क्या पराया, जो तुम्हारा आज है कल वही था किसी और का।
जाने परसों किसका होगा ये नियम सरकार का। तो वर्तमान में अभी, और वर्तमान माने अभी आप यहाँ बैठे हो, कहते हैं जब करो जो भी करो अर्पण करो भगवान को, अपनी अहंता और ममता त्याग कर अभिमान को समर्पण कर दो भगवान को। वर्तमान अर्थात अभी जो कर रहे हो, अभी जो कर रहे हो, अभी अभी, तो अभी क्या कर रहे हो? सत्संग। तो सत्संग में सुन रहे हो तो सुनना ही हो जाना, ये वर्तमान में रहना। कई लोग बैठे यहाँ हैं और चिंतन कहीं और का चल रहा है, यही विडंबना है। जब हम घर में होते तो ऑफिस याद आएगा, ऑफिस में है तो घर याद आएगा। जहां अभी हैं वहां को ना पकड़ के मन की आदत है कुछ और ही कल्पनाओं में जीता है, तो उन कल्पनाओं में ना फंस करके वर्तमान में जीना और वर्तमान में ठहरना ही साक्षी की साधना है। श्वास आ रहा है, श्वास जा रहा है, वो भूत और भविष्य हो रहा है, लेकिन आती और जाती हुई श्वास के बीच में ठहराव जो है वहां रुक जाना, वो वर्तमान में ठहरना है। वही सच्चा सुख है, वही सच्चा आनंद है, वही साक्षी है, उसी को बढ़ाना है। तो फिर अगर इस भाव से अगर आप जो भी कृत्य करते हैं, जो भी कर्म करते हैं, वो सब कर्म पूजा है, वो सब कर्म उपासना है। होश पूर्वक किया गया प्रत्येक कृत्य वो पुण्य है, और बेहोशी में किया हुआ पुण्य का कार्य भी कहते हैं वो पाप है। क्योंकि बेहोशी से किया हुआ कर्म वो कर्म नहीं, होश पूर्वक, और होश पूर्वक अपनी आती हुई श्वास और जाती हुई श्वास को जब देखने का थोड़ा अभ्यास करेंगे तो भीतर का होश जगेगा। अभी तो बेहोशी में ही खाते हैं, बेहोशी में चलते हैं, बेहोशी में ही बोल जाते हैं, फिर तभी तो सॉरी बोलते हैं, माफ करना गलती से बोल दिया, माफ करना गलती से हो गया, मेरा ऐसा कोई भाव नहीं था बोलने का, मैंने बोल दिया। तो बेहोशी में ही चलना, बेहोशी में ही देखना, तो होश पूर्वक जागने का नाम ये सम्यक क्रांति है। भगवान बुद्ध कहते सम्यक आहार लो, सम्यक निद्रा लो, सम्यक दृष्टि रखो। भगवान बुद्ध कहते अपनी दृष्टि सीधे रखो, बारह फीट की दूरी से न दाएं देखो न बाएं देखो। जैसे घोड़ा उसके चारों तरफ दोनों आंखों के बीच में वो बांध देते हैं ना कि इधर उधर बिचके ना वो, ऐसी मन इधर उधर ना जाए, इसलिए सम्यक दृष्टि रखें, फालतू का ना देखें। नहीं तो वर्तमान में रहना, भगवान बुद्ध कहते हैं कि वर्तमान में, और वर्तमान अभी है कि जब जिस समय जो कार्य कर रहे हो, चाहे भोजन बना रहे हो तो पूर्ण पूरी एकाग्रता से भोजन बनाइए, तो भोजन बनाने में भी आनंद आएगा। और भोजन बनाते बनाते जो भी काम करते उसमें एक, एक गहरा राज छुपा हुआ और एक गहरा एक रूपांतरण ये होगा कि हम अगर किसी भी कार्य में किसी भी कार्य को उसमें तल्लीन होकर के उसको कार्य को करते हैं तो वो कार्य हमें बोझा नहीं लगता, बल्कि उस कार्य को इतना एकाकार होकर करते हैं तो वही काम हमको आनंद देने वाला हो जाता है। तो हम अपने प्रत्येक कार्य को ऐसे करें वो कार्य भी आनंद देने वाला हो जाए। फिर जो भी कर रहे हो, बस एक सुरता, एक लगन, कहते ना प्रभु प्यारे से जिसका संबंध है उसे हरदम आनंद ही आनंद है। तो वर्तमान में रहना, चाहे आप ऑफिस में हो तो पूरी ईमानदारी से ऑफिस में काम करो, जो भी सेवा कर रहे हो उस सेवा में डूब करके भगवान को हाजिर नाजिर गुरु को मान करके मैं सेवा कर रहा हूँ। और सेवा अहंकार पोषने के लिए नहीं है, मेरी मैं को मिटाने के लिए मैं नहीं कर रहा हूँ, बस मेरे द्वारा तो हो रहा है, ये गुरु की करुणा है, गुरु की कृपा है कि वो करवा रहे हैं। मैं तो यंत्रवत हूँ, मैं तो साधन मात्र हूँ। अब जैसे ये माइक है, ये एक साधन है, मैं इसमें बोल रहा हूँ, आप तक वॉइस आवाज़ पहुँच रही है, इसके पीछे मैं हूँ बोलने वाला। ऐसे ही मैं बोल रहा हूँ, ऐसा मैं नहीं, मैं तो एक इंस्ट्रूमेंट की तरह इंस्ट्रूमेंट ही हूँ, यंत्रवत। मेरे पीछे गुरु हैं और गुरु की करुणा और गुरु की कृपा ही बोल रही है। मैं नहीं बोलता, वो ही बोल रहे हैं, मैं नहीं करता, वो ही करते हैं। करण करावन हार के स्वामी, सकल घटा के अंतर्यामी। तो हम धीरे धीरे अपने मैं को पीछे हट करके गुरु को आगे करना। सब कुछ गुरु का है, सब कुछ प्रभु का है, प्रभु ही प्रभु है, गुरु ही गुरु है। तो अपनी अहंता और अपनी ममता धीरे धीरे पीछे खींचते जाएं। भगवान बुद्ध कहते हैं कि मनुष्य के क्रोध से किसी और का नहीं बल्कि स्वयं को ही नुकसान उठाना पड़ता है। जैसे क्रोध आता है तो अगर हमारे हाथ में अगर अंगारा हो तो वो अंगारा सामने वाले के ऊपर फेंकेंगे, वो फेंकेंगे बाद में, उसको लगेगा नहीं लगेगा वो बात की बात है, लेकिन वो अंगारा हमें स्वयं हमारे हाथों को जला रहा है, तपा रहा है। ऐसे भगवान बुद्ध कहते हैं कि मनुष्य के क्रोध से किसी और का नहीं बल्कि स्वयं को ही नुकसान उठाना पड़ता है। क्रोधित होने का मतलब होता है कि जलता हुआ कोयला हाथ में लेकर किसी पर फेंकना, जो सबसे पहले स्वयं को जलाता है। इसलिए कहते हैं क्रोध से बचना चाहिए। भगवान बुद्ध ने फिर कहा तीसरी बात कि बुद्ध कहते हैं कि संदेह या शक एक प्रकार की बीमारी होती है।
इससे भयावह कुछ नहीं। यदि किसी के मन में शंका घर कर जाए तो वाकई में लोगों के रिश्तों पर असर पड़ता है। इसलिए इससे दूर रहने में ही भलाई है। यह अच्छे मित्रों के मध्य दुश्मनी लाने का काम करता है। ये चाहे फिर संसारिक संबंध हो, पति पत्नी का हो, बाप बेटे का हो, मित्र मित्र का हो, जितने भी संबंध है उन सभी संबंधों के लिए, चाहे फिर गुरु और शिष्य का हो, चाहे भक्त और भगवान का हो, शक जो है, संदेह जो है, इसलिए जो संदेह पैदा करते हैं, किसी की भी बातों में आकर के अपना ध्यान भजन सुमरन छोड़ देना, निंदकों के चक्कर में आकर के। इसलिए कभी गुरु के लिए, भगवान के लिए मन में ऐसी शंका उठे तो तुरंत उसका निवारण कर देना चाहिए। मैं कौन होता हूँ, मेरी बुद्धि है कितनी बड़ी जो मैं जान सकूँ, पहचान सकूँ। हम ब्रह्मा जी से बड़े नहीं हैं, हम विष्णु जी से बड़े नहीं हैं, हम शिव जी से बड़े नहीं हैं, हम गुरु से बड़े नहीं हैं, और ना ही इतनी समझ है हमारे पास, और ना हमारा राइट बनता है उठाने का। हमारे पास है ही कितनी बुद्धि। जब ब्रह्मा जी की बुद्धि चकरा सकती है, कहा ना ब्रह्मज्ञानी की कत ब्रह्मज्ञानी जाने, ब्रह्मज्ञानी को कहा मूढ़ पिचाने, तो मेरे पास कितनी बुद्धि है। जब भी शंका उठे उसको तुरंत काट दो, नहीं तो शंका का जो घुन होता है ना, कीड़ा होता है, वो जैसे लकड़ी में घुन लग जाता है, लकड़ी को खोखला कर देता है, और वो लकड़ी ना चौखट बनाने के काम आती है, ना दरवाज़ा बनाने के काम आती है, और ना ही जलाने के काम आती है। ऐसी जिसकी श्रद्धा खोखली हो गई है, उसकी भक्ति, उसकी उपासना, उसका ध्यान, उसका भजन सब बिखर जाता है। इसलिए प्रयत्नपूर्वक अपनी श्रद्धा बढ़े ऐसे लोगों का संग करें, अपनी भक्ति बढ़े ऐसे लोगों का संग करें, अपनी प्रीति बढ़े ऐसे लोगों का संग करें, क्योंकि जैसा संग करता है वैसा ही उसको रंग चढ़ता है। इसलिए सत्य संग ही करें, सत्य का संग ही करें, सत्य स्वरूप परमात्मा को पाए हुए महापुरुषों का ही संग करें। उनकी वाणी सुनना वो भी संग है, उनके सत्य साहित्य को पढ़ करके उनके चिंतन मनन में लगना उनका ही संग है। शंका नहीं। कई बार तो आंखों देखा भी, कहते कानों सुना तो झूठा होता है, ये तो सुना है। क्या आंखों देखा भी झूठा होता है? हाँ होता है। तुमने जो देखा तुम अपनी बुद्धि से विचार कर रहे हो, जरूरी थोड़ी तुमने जो देखा वही सत्य हो, सत्य कुछ और भी हो सकता है। नहीं, हमने देखा अपनी आंखों से देखा, तुमने देखा ना तुम्हारी आंखों से। तुम्हारी जो आंखें कह रही है वो तुम्हारी आंखें हैं, तुम्हारी मति है, तुम्हारी बुद्धि है, तुम्हारा अपना दृष्टिकोण है, है ना। दृष्टिकोण जो नज़र से आया वैसा ही सोच रहे हो, जरूरी थोड़ी ना वैसे ही हो।
समर्थ रामदास ऐसी एक बार उपराम हो गए, आश्रम छोड़ करके और गोदावरी पर जाकर के डूब गए, उसमें समाधि ले ली। हजारों लोग चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, रो रहे हैं। तो उनका दो शिष्य थे, एक आनंद, दूसरा कल्याण। आनंद जो है वो बस किसी ने बताया कि गुरुदेव तो चले गए छोड़ करके, जल में समाधि ले ली, तो वो रोने लगा। और भी साधक सब रो रहे थे। जब कल्याण को पता चला तो वो ध्यानस्थ हो गया। शिष्य चाहे हजार हो कि करोड़ हो कि अरबों हो खरबों, लेकिन शिष्य की जो धारा है वो दो ही होती, एक अंतर्मुख और दूसरा बहिर्मुख। अंतर्मुख शिष्य गुरु को गहराई से मानता नहीं, भीतर से जानता भी है, और जो जानता है उसकी श्रद्धा कभी कम नहीं हो सकती। जो सिर्फ मानता है, मान्यताओं को बदलने में वक्त नहीं लगता। मान्यताएं तो बदलते रहती, मन तो बदलते रहता है, लेकिन जो जानता है, और हम सब करोड़ों करोड़ों साधक जो बापूजी के चरणों में आज भी सेवा में, सुमरण में, साधन में जुटे हुए हैं, लगे हुए हैं, वो सिर्फ बापूजी को मानते नहीं, बापूजी को गहराई से जानते हैं। तभी निंदकों का असर साधक भक्तों पर नहीं है, क्योंकि ये सदगुरु का दर है, यहाँ मनमानी नहीं होती। निंदा करने वाले चाहे कितनी भी निंदा करे, सच्चे गुरु भक्तों को कोई परेशानी नहीं होती। सच्चा गुरु भक्त कहता रहे, निंदक को कुछ तो है मेरे बापूजी में, वरना बापूजी की दुनिया यूं ही दीवानी नहीं होती, दीवानी नहीं होती। तो बाहर से गुरु को देख रहा है आनंद, कल्याण आश्रम में ध्यान में, में बैठा है। बोले गुरुजी हमें छोड़ के चले गए, गुरुजी ने समाधि ले ली। कल्याण कहता गुरु हमसे छोड़ के जा ही नहीं सकते, गुरु हमसे दूर हो ही नहीं सकते। बोले तुम कैसे मूर्ख हो, हजारों लोगों ने अपनी आंखों से देखा है, जल में वो डूब गए और गोदावरी की धारा पता नहीं कहाँ लेके चली गई। कल्याण कहता गोदावरी नदी की धारा में इतनी ताकत नहीं कि मेरे गुरुदेव को बहा सके, समुद्र में भी इतनी ताकत नहीं कि मेरे गुरुदेव को डुबा सके। मुझे पूर्ण विश्वास है, हाँ गुरुदेव गए हैं, तुम कह रहे हो देखा है, तो उन्होंने वही देखा है, और जो देखा उनको वैसा ही आभास हो रहा है। लेकिन तुम ज्ञान की दृष्टि से देखो, तुम गहराई से गुरु की दृष्टि से देखो। गुरु जी थोड़े दिन पहले कह रहे थे राम राज्य के लिए कुछ करना है, घर घर में राम जी की स्थापना हो। हो सकता गुरु जी किसी ना किसी कार्य से गए हो, आपको और हमें तो ये समझ नहीं आ रहा।
बोले तुम कैसी मूर्खों जैसी बातें करते हो, हजारों लोगों ने अपनी आंखों से देखा है, भले ना हजार नहीं लाख लाख लोगों ने देखा हो, लेकिन उन्होंने वही देखा है जो उन्हें दिखाई दिया। और जरूरी नहीं है कि तुम्हें जो दिखाई दिया वही सत्य हो, क्योंकि तुमको दिखाई दिया अपनी मान्यता के हिसाब से, अपनी गति और मति के हिसाब से, और जरूरी थोड़ी वही सत्य हो। तो उधर कल्याण ध्यान में बैठा है, उधर सब रो रहे हैं, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, और उसे पूर्ण विश्वास है कि नहीं गुरुजी आएंगे। एक दिन बीता, दो दिन बीता, तीसरे दिन समर्थ अपने कंधे पर राम जी की मूर्ति को लेके प्रकट होते हैं गोदावरी तट पर। सब हर्ष और उल्लास से नाचने लगते हैं। कल्याण कहता मैंने कहा था। तो आंखों देखा भी कई बार जरूरी नहीं सत्य हो। एक राजा एक दिन अपने परिवार से दूर अपने मित्र के साथ राज, दूसरे राज्य के राजा से मित्रता थी तो वहां गया। घर वालों को बोला कि मैं थोड़ा विलंब से आऊंगा। राजा का परिवार बड़ा था, राजा ने कि चला गया तो अब दिन भर क्या करें, तो राजा रानी ने और रानी के परिवार के सभी ने ये बोला कि चलो राजा जी तो शाम को आएंगे, दिन भर हम क्या करें, तो रामलीला खेलते हैं। तो रामलीला की सभी ने योजना बनाई और रामलीला करते करते कोई रावण बना, कोई मेघनाद बना, कोई कुंभकर्ण बना, कोई सीता बना, कोई लक्ष्मण बना, कोई राम बना, सभी पात्र बने। दिन भर रामलीला करते रहे। शाम को जब रात हो गई, थक गए थे दिन भर के, सोने के लिए चले गए सब। तो कईयों ने अपने वस्त्र उतारे, कई ने वही पोशाक जो रामलीला में धारण की थी उसी पोशाक पहन के सो गए। तो रानी और रानी की बड़ी बेटी, तो रानी की जो बड़ी बेटी थी वो बनी थी रावण, बड़ी बड़ी मूछें, मुकुट ऐसा, और वो रानी के साथ सो रही थी। राजा रात को विलंब से पहुंचा तो अपने मित्रों को विदा देते हुए कहा चलो कल मिलेंगे, तुम सब विश्राम करो। राजा थका हुआ था, अपने शयन कक्ष में गया, हल्का हल्का दीपक जल रहा था। जैसे ही रानी के साथ शयन कक्ष में दूसरे पर पुरुष को देखा, राजा तो आग बबूला हो गया। आओ देखा ना ताओ, और कहा उल्टा दुष्टा, पर पुरुष के साथ शयन कर रही है। तलवार निकाली, जोर से चीखा, चिल्लाया। आंख खुली रानी की और रानी की बेटी की। राजा को तो नहीं पता था कि बेटी है। रानी और जोर जोर से हंसने लगी, कहा मूर्ख, ऊपर से हंसती है।
ले अभी बताता हूँ। वो तो उस अपनी बेटी के ऊपर, उसको नहीं पता था मेरी, वो तो सोच रहा था कोई परपुरुष है, क्योंकि मेकअप था, मूछें ये वो। रानी हंसे जाए और राजा को और गुस्सा आए। तो उसने कहा, मूर्ख तू हंसती क्यों है? उसने कहा, राजा साहब आप जिसको परपुरुष समझ रहे हो और जिसको मारने की चेष्टा कर रहे हो वो कोई परपुरुष नहीं, आपकी ही बड़ी बेटी है। ये तो हमने रामलीला की थी, मेकअप उतारा नहीं। तो जरूरी नहीं कई बार आंखों से जो दिखे वही सत्य हो। दृष्टि में तेरे दोष है दुनिया निहारती, समता का काजल आंच लो आंच लो बस हो गया भजन। तो शक जो है वो धीरे धीरे लकड़ी को खा जाता है। ऐसे ही भगवान के प्रति अश्रद्धा, गुरु के प्रति अश्रद्धा, शक जो है, जैसे काक राम जी को जब नागफांस में बांधा गया तो गरुड़ जी को जब लेके आए हनुमान जी, तो उन्होंने राम जी की स्थिति देखी तो संशय से भर गए कि त्रिलोकी नाथ सभी के बंधनों को काटने वाले आज स्वयं बंधन में कैसे बंध गए, विचलित हो गए। और मन में जब संदेह होता है ना तो फिर आदमी विचलित हो, बेचैनी सी आ जाती है। जो साधक अपना साधन भजन ध्यान सुमरन छोड़ देते हैं उनकी स्थिति पहले से भी ज़्यादा गई गुजरी हो जाती है, नहीं होती? देखा होगा तुमने, कई साधकों को देखा हमने, जब बापूजी बाहर थे, लगे थे नियम से निष्ठा से, बिल्कुल बड़े सादगी भरा जीवन, संयम भरा जीवन, लेकिन अभी भी सब साधक लगे हुए हैं। लेकिन कई लोग बस खाने पीने में मौज मस्ती में फिर उनका पहनावा ही बदल गया। उनकी पोशाकें देखो, शादियों में जा रहे हैं, कैसे कैसे फोटो डालते हैं, कहाँ कहाँ जा रहे हैं, क्या, उनका पूर्ण रंग ढंग ही बदल गया। तो साधना से दूर हो गए, सुमरन से दूर हो गए, गुरु वचनों से दूर हो गए। तो गरुड़ जी को जब संदेह हुआ, शिव जी के पास गए और शिव जी से प्रार्थना की, तो शिव जी ने कहा कि तुम किसी ब्रह्मज्ञानी महापुरुष के पास जाओ, क्योंकि ब्रह्मज्ञानी महापुरुष के पास बैठोगे तभी ब्रह्मज्ञानी महापुरुष की महिमा का पता चलेगा। और गरुड़ जी को भेजा, फिर बोले कौन है? बोले काक भुसुंड जी के पास जाओ। काक भुसुंड जी के पास सत्संग श्रवण किया और सत्संग श्रवण करने के बाद जब संदेह निवृत्त हुआ तब आकर के भगवान श्री रामचंद्र जी के चरणों में क्षमा याचना की और उनको मुक्त किया। नहीं तो सोचने लगे मैं गरुड़, गरुड़ तो महान है भगवान जी का, उसको संदेह हो सकता है। तो संदेह जो है, शक जो है, वो मित्रता में भी खाई खोद देता है, दरार डाल देता है। तो प्रत्येक संबंध में विश्वास की नींव होनी चाहिए और विश्वास की नींव इतनी गहरी होनी चाहिए कि छोटा मोटा भूकंप या छोटा मोटा आंधी तूफान आए तो उसे उखाड़ के ना फेंके।
जैसे भवन की नींव बहुत गहरी होती है ना, तो बड़े-बड़े भूकंप को भी झेल जाती। ऐसी हम सब की श्रद्धा, हम सब की भक्ति, हम सब का प्रेम और विश्वास अपने गुरु के चरणों में। और जितने यहाँ आए हैं उन सब साधकों के लिए मैं कहना चाहूँगा, गुरुदेव कहते हैं कि दिलवर से मिलना है तो दिलदार बने रहना। तो आप जितने रायपुर में जितने साधक भाई बहन बच्चे सब आए हैं, ये सब दिलदार भी और साथ में दमदार भी है। क्योंकि दमदार इसलिए है कि तुमको भी कहा होगा तुम्हारे रिश्तेदारों ने, अरे अभी भी बापूजी को मानते हो, हाँ अभी भी तुम मानते हो, अभी भी फोटो लगा रखा है ये वो। लेकिन दमदार है, ऐसा जवाब दिया होगा कि दोबारा बोलने से पहले सोचेगा, अरे हम मानते थे का मतलब क्या है भाई? हम मानते थे, मानते हैं और मानते रहेंगे, क्योंकि हम ये कहते हैं, हम नहीं छोड़ के दर आपका जाने वाले, भक्त जब आपका कहते हैं जमाने वाले, आपके दर पे जिए बापूजी यहीं पे मर जाएं, यही कहते हैं बापू के दरबार में आने वाले। मानते थे का क्या मतलब है? तो इसलिए कहते हैं गुरुदेव कि दिलबर से मिलना है तो दिलदार बने रहना, हर जख्म खाने को तैयार बने रहना। इतना इतना निंदा के जख्म दिए निंदकों ने, लेकिन तैयार हैं। बड़े से बड़े झटके को भी झेला, बड़े से बड़े दुख को भी झेला। और इन पाँच सालों में बापूजी ने साधकों को और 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 मजबूत बनाया। जो लोग बोलते हैं ना कि यह साधना बिखर गई, नहीं, जो सचमुच में सेवा में और साधना में गुरुदेव से जुड़े हुए हैं, लगे हुए हैं, उनकी साधना बिखरी नहीं है। वो साधक पहले से और ज़्यादा निखर गए और जितने आज आए हैं वो सब निखरे हुए साधक हैं। बिखरे हुए होते तो आज यहाँ नहीं बैठे होते। जय राम जी की। तो दिलबर से मिलना है तो दिलदार बने रहना, हर जख्म खाने को तैयार बने रहना। दुनिया कहेगी तुम्हें पागल, लेकिन बापू के बने हो तो लगातार बने रहना, लगातार बने। तो ये लगातार वाले हैं, सब कभी कभार वाले नहीं हैं। तो इसलिए शंका से, शक से हमेशा दूर रहें और अपने इष्ट के प्रति, गुरु के प्रति हमारी श्रद्धा बढ़े, हमारा प्रेम बढ़े, हमारा विश्वास बढ़े, ऐसा ही हम संग करें। नहीं तो प्रत्येक रिश्ते में विश्वास की नींव जो है वो खोखली और कमज़ोर नहीं होनी चाहिए। चौथी बात, भगवान बुद्ध कहते हैं कि मनुष्य जीवन में चाहे जितने भी युद्ध में विजय प्राप्त कर ले, लेकिन बाहर की विजय कोई वास्तविक विजय नहीं है। जब तक जीव अपने मन को ना जीते, अपने आप को ना जीते, स्वयं को ना जीते। सिकंदर सारे विश्व को जीत कर आया भारत में और उसे एक सच्चे फकीर से उसका मुकाबला हुआ। उसने कहा कि सारे जग को जीता, तू स्वयं से हारा हुआ है। एक दिन मृत्यु आएगी और मृत्यु तेरे को उड़ा के ले जाएगी, तो ऐसी विजय किस काम की? किसके लिए तूने इतना खून बहाया, रक्त बहाया, क्या क्या ना किया, स्वयं को जीता तूने?
तो विजय प्राप्त करना है, लेकिन जब तक स्वयं पर विजय नहीं प्राप्त कर लेता तब तक सारी जीत व्यर्थ मानी जाती। इसलिए हजार लड़ाइयाँ में भी जीत हासिल करने से अच्छा है अपने ऊपर जीत हासिल करना। भगवान बुद्ध ने अपने ऊपर जीत हासिल की, महावीर ने अपने ऊपर जीत हासिल करी, मीरा ने अपनी जीत हासिल करी, कबीरदास जी, नानक जी, जितने भी महापुरुषों ने सो सतगुरु धन धन जिन परम गड़ी तोड़िया, सो सतगुरु बाहो बाहो जिन हर सियो जोड़िया। आ, मैंने तो इतना बड़ा ये कर लिया, मैंने मकान बना लिया, दुकान बना लिया, इतनी ज़मीन बना ली, इतनी बैंक बैलेंस बढ़ा लिया, लेकिन व्यर्थ है। पानी के बिना नदी बेकार है, प्रेम और प्यार ना हो तो सगे संबंधी बेकार है, अतिथि के बिना घर आंगन सूना है, व्यर्थ है। प्रेम और प्यार ना हो तो सगे संबंधी बेकार है, पर्स में पैसे नहीं है तो पर्स बेकार है। उसी प्रकार मनुष्य जीवन में अगर जिसने अपने आत्मा परमात्मा को नहीं पाया, जिसने सदगुरु से अपना संबंध नहीं जोड़ा, जिसने सत्संग से अपने मन को नहीं जोड़ा, तो वो हारा हुआ है, उसका मनुष्य जीवन भी बेकार है, बेकार है और बेकार है। इसलिए हजार लड़ाइयाँ जीत कर भी हार जाता है, लेकिन अपने मन को जीता। मन के जीते जीत है, मन के हारे हार। पांचवी बात भगवान बुद्ध कहते हैं कि अपने मनुष्य को अपनी मंजिल या लक्ष्य की प्राप्ति हो या ना हो, लेकिन मंजिल के दौरान जाने वाली यात्रा अच्छी होनी चाहिए। यह अनुभव जीवन पर्यंत स्मरण रहता है। हम सब जिस मार्ग पे चल रहे हैं वो मार्ग हमें नहीं छोड़ना चाहिए, और जिस मार्ग पे चल रहा है ये निश्चित करने की ये मार्ग किस मार्ग की ओर जा, किस मंजिल की तरफ जा रहा है। भले मंजिल मिले ना मिले, अभी नहीं मिलेगा तो फिर कब मिलेगा। इसलिए कहते हैं कि ईश्वर के रास्ते चले हो तो उसे छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि मंजिल ईश्वर के रास्ते चले हो ना, जिस रास्ते जा रहे हो उस रास्ते में जो मार्ग पे चले हो, महापुरुषों ने मार्ग बताया, उस मार्ग को ना छोड़ें, क्योंकि मार्ग अगर छोड़ दिया तो मंजिल भी छूट जाएगी। मार्ग अगर पकड़ा हुआ है तो आज नहीं तो कल मंजिल जरूर मिल जाएगी। प्रत्येक महापुरुषों ने हमें मार्ग ही बताया है, चलना स्वयं को पड़ेगा। और इसलिए कहा है कि और किसी मार्ग पे आप जाएंगे, वो मार्ग संसारिक मार्ग होगा, धन का मार्ग होगा, यश का मार्ग होगा, प्रतिष्ठा का मार्ग होगा। डॉक्टर बन गए उस मार्ग पे चलकर, लेकिन मृत्यु आएगी, डॉक्टर ही छुड़ा देगी। जज बन गए, मृत्यु आएगी, जज मर जाएगा, सब मरेंगे।
और सब नष्ट हो जाएगा, जो प्राप्त है वो अप्राप्त हो जाएगा। लेकिन ईश्वर के मार्ग पे अगर चले हो और ईश्वर की प्राप्ति इस जन्म में ना भी हुई तो कहते हैं भक्ति व्यर्थ नहीं जाती। अगला जन्म ऐसी ही परिस्थितियों में, ऐसी ही व्यवस्था में जन्म होगा और साधक फिर उसी मार्ग से साधना के मार्ग पे आगे बढ़ सकता है और बढ़ेगा और सदगुरु से मिलेंगे। बापूजी हम सबका पहला जन्म है, ऐसी बात भी नहीं है। वो महापुरुष भी कई बार इस धरती पर आए हैं और हमारा जन्म भी कई बार हुआ है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं अर्जुन तेरा भी बहुत जन्म हुए, मेरा भी बहुत जन्म, तू अपने जन्मों को नहीं जानता, मैं तेरे जन्मों को जानता हूँ। हम अपने जन्मों को नहीं जानते कितनी बार मरे हैं, लेकिन महापुरुष जानते हैं। और इसलिए प्रत्येक जन्म में हम सब अगर बापूजी से जुड़े तो खाली इस जन्म में नहीं, कई जन्मों से बुला रहे हैं, कोई तो रिश्ता जरूर होगा और रिश्ता आत्मा परमात्मा का है। तो सदगुरु ने हमें जो मार्ग बताया उस मार्ग को हम कभी ना छोड़ें। फिर भगवान बुद्ध कहते हैं छठी बात की बुराई को बुराई से कभी खत्म नहीं किया जा सकता। हमारे भीतर कोई भी बुराई है तो उसको बुराई से बुराई, मित्र को शत्रु से शत्रुता है तो वो शत्रुता से कभी नष्ट नहीं होगी। इसलिए बुराई को सीधे बुराई से समाप्त करने की जगह प्रेम का सहारा लेना चाहिए और प्रेम हमेशा जो है बुराई को समाप्त कर देता है। तो हमारे भीतर भी बहुत सारी बुराई हो सकती है, लेकिन अगर हमारा प्रेम परमात्मा से है, हमारा प्रेम अगर सदगुरु से है, तो धीरे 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 सारी बुराइयां अपने आप मिट जाएगी। और बापूजी से जिन्होंने नेह लगाया, प्रेम लगाया, उनके सबके जीवन में पहले देखो तो पहले कैसा जीवन था, लेकिन सदगुरु से प्रेम जब हुआ तो बुराइयां हटानी नहीं पड़ी, अपने आप हट गई। तो बाहर की बुराइयां, बाहर की शत्रुता भी किसी से है तो वो भी प्रेम से जीती जा सकती है। और अपने मन की अगर शत्रुता है, मन संसार की तरफ भागता है, विषय विकारों की तरफ भागता है, तो परमात्मा से, सदगुरु से प्रेम बढ़ा दें तो वो भी अपने आप धीरे धीरे उस पर आपको। चौथ सातवीं बात भगवान बुद्ध कहते हैं कि जिस प्रकार एक जलता हुआ दीपक हजार दीपक जलाकर प्रकाश फैला सकता है और ऐसा करने से उसकी रोशनी पर असर नहीं पड़ता, इसी तरह अपनी खुशियों को दूसरों के साथ बांटने से वह भी बढ़ती है। इसलिए सबके साथ हंसी खुशी बांटनी चाहिए और जीवन गुजारना चाहिए। बापूजी भी यही कहते हैं कि ये कलयुग नहीं, ये करयुग है। इस हाथ दे उस हाथ ले, नेकी का बदला नेक है, बद की बदी देख ले। जो औरों को डाले चक्कर में वो खुद भी चक्कर खाता है, जो सभी को खिलाए शक्कर वो खुद भी शक्कर खाता है।
अपने दुख में रोने वाले मुस्कुराना सीख ले, दूसरों के दुख दर्द में आंसू बहाना सीख ले। जिंदगी है चार दिन की, तो जिंदगी में किसी के काम आना सीख ले। बापूजी कहते हैं इसे दुनिया मत समझ, ये सागर की मझधार है, औरों का बेड़ा पार कर तो तेरा भी बेड़ा पार है, तेरा भी बेड़ा पार। और बापूजी ने कईयों का बेड़ा पार किया है, तभी निंदकों का असर नहीं पड़ता। निंदक की निंदा और साधकों की श्रद्धा, साधकों की श्रद्धा कहते हैं ना, कोई सिर पे पहनी हुई पगड़ी की तरह नहीं है। कोई ऐरा गहरा नत्थु खैरा आए और उसको उछाल के चला जाए। साधकों की श्रद्धा तो जैसे हड्डियों से मांस जुड़ा, मांस से चमड़ी जुड़ी हुई है, और इस तन से मन से प्राण जुड़े और प्राण में आत्मा बसी हुई है। ऐसी सभी की आत्मा में मेरे सदगुरु बसे हुए हैं। एक दिन तो शरीर छूट जाएगा, हड्डी भी साथ छोड़ेगी, मांस भी साथ छोड़ेगा, लेकिन आत्मा किसी का साथ नहीं छोड़ती। इसीलिए साधक भी यही कहते हैं कि हम नहीं छोड़ के दर आपका जाने वाले, भक्त जब आपका कहते हैं जमाने वाले, आपके दर पे जिए बापूजी यहीं मर जाए। यही कहते हैं दरबार में आने वाले।